सल्मान खान अपनी स्क्रीन पर दिखाई जाने वाली इमेज को लेकर हमेशा सचेत रहते हैं उन्होंने हमेशा अच्छे इंसान के रोल निभाने की कोशिश की है फिल्म में हॉट या चुम्बं द्रशिन न हो इस बात का भी धियान रखा है सल्मान का मानना है कि उनके करोणों प्रशंसकों में कई बच्चे भी हैं इसलिए वे अपनी फिल्म और अपने रोल को साथ सुत्रा बनाने की कोशिश करते हैं हाल ही में सल्मान को रेस थी में लेने की पुष्टी रमेश तौरानी ने की थी वे सल्मान को मनाने की कोशिश महीनों से कर रहे थे और सल्मान हाल ही में माने है इस फिल्म में सल्मान का किरदार ग्रे होगा इस तरह का किरदार सल्मान ने कभी नहीं निभाया है अचानक सलमान द्वारा ग्रे कैरेक्टर को निभाने के लिए राजी होना आश्चरी भी पैदा कर रहा है दरसल टूबलाइट के असफलता से सलमान को करारा जटका लगा है उन्हें महसूस हुआ है कि अब अलग-अलग और प्रयोगात्मक रोल निभाने का मौका आ गया है विदर्शकों को कुछ नया देना चाहते हैं लिहाज़ा उन्होंने रेस थ्री में ग्रे कैरेक्टर निभाने के लिए हा कह दी सलमान का ये किरदार स्टाइलिश, स्क्लिक और कूल होगा फिल्म के निर्माता रमेश तौरानी का कहना है कि ऐसा सलमान स्क्रीन पर आज तक नज़र नहीं आया जैसा की रेस थ्री में नज़र आएगा